दोस्तों आज का ये डिस्कशन जो है बहुत ही शानदार यहाँ पर रहने वाला है, क्योंकि शानदार इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आज जो है हेल्थ के बारे में दो आर्टिकल मैं आप लोगों से डिस्कस करूंगा जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से तो इंपॉर्टेंट है ही है, आप लोगों की हेल्थ के बारे में यहाँ पर बात करूंगा। इसी के साथ में एक आर्टिकल जो होगा वो फाइव जी के बारे में आप लोगों से डिस्कस करूंगा। एक और आर्टिकल होगा एक इंपॉर्टेंट अवार्ड के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, और एक हिस्ट्री से रिलेटेड आर्टिकल होगा। हर एक आर्टिकल के अंदर में आप लोगों को दो चीज़ें देखने को मिलेगी, एक तो करंट और दूसरा स्टैटिक, यानी कि करंट और स्टैटिक का मिक्सचर नजर आएगा, बिल्कुल ऐसे ही जैसे एग्जाम में आप लोगों से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और एक और खूबसूरती आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी डिस्कशन की, कि जो आर्टिकल डिस्कस करूंगा उसके बाद में क्वेश्चन रहेगा, क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को देना है। इससे आप लोग चीज़ों को और अच्छे से कनेक्ट कर पाएंगे, ठीक है, कि आर्टिकल कैसे सुना और कितना आप लोगों ने सीखा। बस एक छोटा सा काम आप लोगों को करना है, वो क्या है कि वीडियो को टकटकी लगाकर देखना है, ताकि अगर वीडियो में कोई भी चीज़ें मिस ना हो और वीडियो के एंड तक आप लोगों को लगे काफ़ी कुछ सीखने को मिल गया है। और जैसे ही वीडियो खत्म होगी, एक मिनट के लिए आंख बंद कर कर चीज़ों को रिकॉल करने की कोशिश करना, ताकि लंबे समय तक आप लोग चीज़ों को याद रख पाओ। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बोली गई, यहाँ पर बोला गया लाइफ जो है हमारी जो ज़िंदगी है उसमें दस प्रतिशत तो चीज़ें घटित होती हैं, यानी कि दस प्रतिशत तो चीज़ें हो गई साथ में, एक्सीडेंट हो गया, कोई बीमार हो गया, किसी की डेथ हो गई, पर लेकिन बाकी नाइन्टी प्रतिशत जो है वो हमारी साइड से रिएक्शन निकल कर आता है उस चीज़ को। यानी कि एक्सीडेंट हो गया, अरे यार ये हो गया वो हो गया, पता चला, मतलब एक तरीके से ना बिल्कुल ही माहौल बना के रख दिया। एक साइड में आप लोग बोल सकते हैं चलो एक्सीडेंट हो गया और चलो देखते हैं क्या सोल्यूशन निकाला जा सकता है और इसको देखते हैं कैसे इसका बेसिकली एक तरीके से सोल्यूशन निकालना है, तो वो वाली चीज़ होती है। तो रिएक्शन कैसे निकल कर आती है, पॉजिटिव रिएक्शन निकल कर आती है या फिर नेगेटिव रिएक्शन आती है, वो बताती है कि आप लोगों का थॉट प्रोसीजर कैसा है, आप लोग चीज़ों को देखते कैसे हैं। एक बच्चा है घर में, उस बच्चे ने कोई कांच का एक बहुत ही सुंदर सा एक शोकेस आप लोग लेकर आए थे, उसको उठाकर तोड़ दिया। तो आप लोगों ने क्या किया, उस बच्चे को उठा उठाकर पटक दिया। तो इससे क्या होगा, इससे ये होगा कि वो आगे से कभी भी इस तरीके की हरकतें अगर होगी तो एक हज़ार बार सोचेगा, वो दूसरी चीज़ें भी मतलब इतनी नहीं होने के बाद में आप लोग कभी बताएगा नहीं, वो चीज़ें छिपाना स्टार्ट कर देगा। तो हमेशा चीज़ों को सोचो कि उसका रिजल्ट क्या निकल कर आता है। जब तक आप लोग एंड रिजल्ट जो है वो सोचना स्टार्ट नहीं करोगे तब तक सही तरीके से चीज़ें आप लोगों की समझ में नहीं आएंगी। तो इसलिए हमेशा रिएक्शन ऐसे दो कि जितनी जरूरी है उससे फालतू रिएक्शन नहीं। हाँ, कोई चीज़ ऐसी है जो आप लोगों की ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा टेंशन कर रही है, फालतू आप लोगों का टाइम वेस्ट कर रही है, उसको ज़िंदगी में से उखाड़ कर फेंक दो, उसको अपने पास नहीं रखना है, क्योंकि मन जितना शांत होगा उतने अच्छे से आप लोग अपने काम पर फोकस कर पाएंगे। तो ये आप लोगों को जरूरी है, अपने काम पर सबसे पहले फोकस करें, बाकी की दूसरी चीज़ें सब बाद में। ओके, आगे बढ़ते हैं टॉपिक में। सबसे पहले हमारे सामने है इंपॉर्टेंट डे। जो इंपॉर्टेंट डे है वो बात करेगा आप लोगों से वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे के बारे में, यानी कि ये इंडिया के बारे में नहीं बात कर रहे हैं, ये दुनिया के बारे में बात कर रहे हैं, दुनिया में प्रेस फ्रीडम के बारे में बात कर रहे हैं कि यानी कि जो पत्रकारी, जो पत्रकारिता है यहाँ पर उसको कितनी आज़ादी मिली हुई है उसके बारे में यहाँ पर बात कर रहे हैं। और यहाँ पर बात कीजिए journalism under digital siege, siege मतलब घेराबंदी। तो यहाँ पर बेसिकली अभी आप लोगों ने देखा होगा, नॉर्मली अगर पहले हुआ करता था हम लोग अखबार पढ़ा करते थे, और बहुत थोड़ा सा और आप लोग पहले चले जाओगे ऑल इंडिया रेडियो ये सब चीज़ें नॉर्मली इंसान सुना करता था।
आज की डेट में सारी चीज़ें जो हैं वो फ़ोन पर मिलती है, चाहे आप लोग इंटरनेट की बात करें, चाहे आप लोग यूट्यूब की बात करें, चाहे सोशल मीडिया की बात करें, किससे घर से बात करनी है, अलार्म लगाना है, मतलब फ़ोन जो है वो एक तरीके से सारी चीज़ें कंट्रोल करके बैठ गया है। तो इस तरीके से यहाँ पर हर एक चीज़ जो है वो आज के डेट में डिजिटल फॉर्म में जा रही है। तो जर्नलिज्म भी डिजिटल फॉर्म में आता जा रहा है। तो उसी के चलते यहाँ पर ये जो डे है सेलिब्रेट कहते हैं, तो 3 मई को सेलिब्रेट कहते हैं। बेसिकली फंडामेंटल प्रिंसिपल है कि एक तरीके से फ्रीडम प्रेस होना चाहिए, क्योंकि ये माना जाता है कि जिस देश में फ्रीडम ऑफ प्रेस है उस देश में जो है सारी चीज़ें बैलेंस में चलती है। यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में गवर्नमेंट जो है वो दबकर रहती है प्रेस से, क्योंकि उनको पता है कि जरा सी देर में उनकी इमेज की धज्जियां उड़ा दी जाएगी, यानी कि एक तरीके से ताकतवर आप लोग प्रेस वहां पर बोल सकते हैं। पर लेकिन हर कंट्री में कुछ ना कुछ आप लोगों को देखने को मिलेगा, फिर भी चीज़ें जो हैं वो छुपाई जाती हैं, कई सारी चीज़ें ऐसी रहती हैं। तो बात की जा रही है कि प्रेस फ्रीडम जो है वो थ्रू आउट द वर्ल्ड होनी चाहिए, ऐसा नहीं कहीं पर फ्रीडम ऑफ प्रेस नहीं है। जैसे चाइना में जाओगे, नॉर्थ कोरिया में जाओगे, ठीक है, इवन रशिया में भी आप लोग जाओगे, तो डिफरेंट तरीके से चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलेगी। एक तरीके से डिफेंड करना है मीडिया को, उनके ऊपर जो अटैक होते हैं, इंडिपेंडेंट जर्नलिज्म यहाँ पर होना चाहिए, वो जो है उसी को दिखाएं, ठीक है। और ट्रिब्यूट पे करना चाहिए, खासकर अगर आप लोगों ने अभी रिसेंटली देखा होगा बहुत सारे जर्नलिस्ट ऐसे थे जिनकी डेथ हो गई, खासकर किस टाइम पर, जब कोरोना चल रहा था, तो कोरोना के टाइम पर उनकी डेथ हुई है। तो यहाँ पर एक तरीके से ट्रिब्यूट पे करने की भी यहाँ पर बात की जाती है। चलिए, तो बेसिक बातें हो गई। अगर फ्रीडम ऑफ प्रेस के बारे में लिखने के लिए कुछ आ जाए तो आप लोग इसके बारे में याद रख सकते हैं। पर लेकिन कुछ बातें मैं आप लोगों को यहाँ पर बताऊंगा जिसके बारे में आप लोग देखेगा, ये इंपॉर्टेंट बातें आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी। वो क्या क्या है, जैसे कि अगर बात करते हैं आर्टिकल 19 के अंदर आप लोग जाएंगे हमारे संविधान के अंदर में, तो इसमें फर्स्ट के ए में जो है वो यहाँ से बेसिकली मीडिया निकाल कर लाया गया है, यानी कि प्रेस निकाल कर लेकर आई गई है, ठीक है। तो आप लोगों से पूछे फ्रीडम ऑफ प्रेस हमारी कंट्री में कहाँ पर है, तो आर्टिकल 19 में आप लोगों को यहाँ पर ये देखने को मिलेगा जो फ्रीडम ऑफ प्रेस के बारे में जब हम लोग बात करते हैं। तो एक क्वेश्चन आप लोगों को यहाँ पर और बता देता हूँ जो कि ऑलरेडी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। अगर बात करें यहाँ पर वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स के बारे में, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स जो है यहाँ पर ये एक ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा प्रस्तुत किया जाता है जिसका नाम है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर। तो रिपोर्टर्स विदाउट जो बॉर्डर है यहाँ पर ये उसको प्रस्तुत करती है। डब्ल्यू देखो कितना अच्छा बन गया <laughs> तो वो उसको प्रस्तुत करती है, ठीक है। तो यहाँ पर ये बेसिकली जो आप लोगों को देखने को मिलेगा, इसके बारे में भी कई बार आप लोगों से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो यहाँ पर हमारी कंट्री की जो रैंक थी, जो लास्ट टाइम जो प्रस्तुत किया गया था वो याद रख लिया, वो 142 है। 180 कंट्री में से जो हमारी रैंक आई थी वो 142 यहाँ पर आई थी, ठीक है। तो ये बेसिकली ये बताता है ऑल ओवर वर्ल्ड में तो फ्रीडम ऑफ प्रेस कैसा है उसके बारे में आप लोगों को इन्फॉर्मेशन देता है, ठीक है। और यहाँ पर जो ये यहाँ पर रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर के बारे में अगर आप लोग बात करते हैं, ये एक तरह की एनजीओ है जो यहाँ पर मिलकर काम करती है यूनेस्को के साथ में। तो यूनेस्को के साथ में इसका डिस्कशन होता है और उसके बेस पर यहाँ पर ये बेसिकली अपना डेटा निकाल कर लेकर आती है। तो यहाँ से पता चलता है कि जर्नलिज्म जो है वो कैसा चल रहा है। बहुत सारी कंट्री ऐसी देखने को मिलेगी जहाँ पर जर्नलिज्म की जो है बिल्कुल खस्ता हालत रहती है, ठीक है। तो हमारी कंट्री में फिर भी ठीक ठीक है कुल मिला के, मतलब हालांकि नीचे ही है, ज़्यादा अच्छा नहीं है, पर लेकिन फिर भी हमसे अच्छा नेपाल के अंदर है, श्रीलंका के अंदर है, भूटान के अंदर है। तो आप लोगों को हमसे अच्छा यहाँ पर देखने को मिलेगा। हालांकि पाकिस्तान से बेटर हमारे देश में, तो आप लोग समझ सकते हैं। पर लेकिन हमारी कंट्री का जर्नलिज्म फिर भी जो है वो बैड बैड कैटेगरी में यहाँ पर रखा गया है, यानी कि हमारा फ्रीडम जो है वो बैड कैटेगरी में आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसी के चलते यहाँ पर अगर बात करें जैसे मैंने बताया संविधान के अंदर जब आप लोग जाएंगे तो आर्टिकल 19 के 1 के ए में आप लोगों को फ्रीडम ऑफ प्रेस देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर अगर कोई पूछ ले यहाँ पर ये फ्रीडम ऑफ प्रेस का कॉन्सेप्ट जो है वो कहाँ से निकाल कर हम लोग लेकर आए, तो संविधान में तो लिखा नहीं है डायरेक्ट यहाँ पर ये, तो ये क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है। तो याद रखिएगा 1950 में सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक केस आया था जिसको बोलते हैं यहाँ पर Romesh Thapar versus state of Madras का केस था, ठीक है। तो स्टेट ऑफ मद्रास का केस था यहाँ पर रोमेश थापर वर्सेस, यहां से हम लोगों ने फ्रीडम ऑफ प्रेस का कॉन्सेप्ट ये निकाला था, तो ये याद रखिएगा। एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आप लोग यहाँ पर नोट डाउन कर सकते हैं, जो कि क्वेश्चन ही बन सकता है, यहाँ पर ऐसा नहीं कि एब्सोल्यूट फ्रीडम है। जो आर्टिकल 19 का जो सेकंड पार्ट आप लोग को देखने को मिलेगा वो बोलता है कि रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन भी हम लोग लगा सकते हैं इसके ऊपर, जैसे कि अगर लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करके रखना है, इसी के साथ में मोरालिटी के बारे में बात की जाती है, ठीक है, कोई डिफेमेशन के बारे में बात की जाती है, इंटरनेशनल रिलेशन को बर्बाद करने वाली कोई हरकतें कर रहा है। आप लोगों ने देखा होगा कई सारे यूट्यूब चैनल रिसेंटली अभी बैन किए गए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा। क्यों? क्योंकि रसिया और यूक्रेन के मुद्दे को जो बड़ी गलत तरीके से दिखा रहे थे, इंडिया की इमेज को भी डिस्ट्रॉय करने की कोशिश करते, तो कुछ इंडियन चैनल थे और कुछ यहाँ पर पाकिस्तानी चैनल थे जिनको रिसेंटली अभी बैन किया गया है। तो freedom of speech and expression के बारे में बात करें आर्टिकल 19 के ऊपर कुछ रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन आती है तो वो आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो ये वो बेसिक चीजें हैं जहां से क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो वैसे तो डे था पर लेकिन मैंने इसको पूरा एक टॉपिक बना दिया। हम लोगों ने यहाँ पर क्या क्या देख लिया, हम लोगों ने यहाँ पर अपने आर्टिकल भी देख लिया, हमारे संविधान में कहाँ पर रखा हुआ है, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स के बारे में भी देख लिया, इस डे के बारे में भी देख लिया और इसकी थीम भी देख ली, ठीक है। तो ये पूरा एक टॉपिक आप लोगों यहाँ पर कवर हो गया। I hope कि आप लोगों के माइंड में इसको लेकर क्लैरिटी आई होगी, ठीक है। बाकी रेगुलर दो वीडियो आप लोगों को देखने को मिलती है यहाँ पर, जो कि अपनी लाइफ का पार्ट आप लोग बना सकते हैं। और इसी के चलते यहाँ पर करंट और स्टेटिक पोर्शन जो है वो कवर किया जाता है। पीडीएफ फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाती है इनकी, यहाँ पर टेलीग्राम पर आप लोग जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। बाकी अगर बात की जाए तो यहाँ पर जो क्वेश्चन पूछता हूँ उनके आंसर जरूर दिया करो, इससे मुझे भी अच्छा लगता है और आप लोग कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलता रहता है, ठीक है। आगे चलते हैं यहाँ पर नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। एक एक पॉइंट जो है माइंड में देखिए क्लियर रखिएगा, ताकि अच्छे से सुनोगे तो चीज़ें भूलोगे भी नहीं और लंबे समय तक चीज़ें जो है वो एक तरीके से याद रख पाओगे, ओके। अभी जो यहाँ पर आर्टिकल मैं आप लोगों से डिस्कस करने वाला हूँ ये हिस्ट्री और करंट का एक मिक्सचर आप लोगों को देखने को मिलेगा। बात की जा रही है यहाँ पर मलछा महल के बारे में। तो मलछा महल जो है उसको रिस्टोर करने की बात की जा रही है और Indian Express के अंदर यहाँ पर ये आर्टिकल कवर किया गया है। बेसिकली यहाँ पर ये तुगलक डायनेस्टी से रिलेटेड ये आप लोगों को बेसिकली बिल्डिंग देखने को मिलेगी। पुराने टाइम की बिल्डिंग है, उसको फिर से रिकवर करने की बात की जा रही है। कौन कर रहा है यहाँ पर ये काम? तो दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा यहाँ पर ये काम स्टार्ट किया गया है। फोर्टीन्थ सेंचुरी का जो मोन्यूमेंट है यहाँ पर उसको रिस्टोर करने की बात की जा रही है। तो काफी बड़ी बात है अपने आप में। तो इसके बारे में कुछ बातें मैं आप लोगों को बताऊंगा, थोड़ा सा हिस्ट्री में भी आप लोगों को यहाँ पर लेकर मैं चलने वाला हूँ, ठीक है। पहले कुछ बेसिक बातें हम लोग समझ लेते हैं। देखिए बेसिकली यहाँ पर ये है कहाँ पर, ये है बेसिकली जहां पर हमारी कंट्री का इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है, उसका और दिल्ली अर्थ दिल्ली अर्थ स्टेशन है चाणक्यपुरी के अंदर में, जहां पर इसको रिस्टोर करने की बात की जा रही है। इंपॉर्टेंट मुद्दा यहां से निकल कर आते हैं। ये सुल्तान फिरोज शाह तुगलक के द्वारा यहाँ पर इसको बनाया गया था।
तेरह सौ पच्चीस में। तुगलक डायनेस्टी के बारे में बेसिकली बात की जा रही है, ठीक है। और यहाँ पर ये एक इंपॉर्टेंट एरिया आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो आगे चलकर यहाँ पर ये कई सारे जो नवाब रहे उनका रहने की जगह भी बनी यहाँ पर। इसी के साथ में ये कहा जाता है यहाँ पर basically Vilayat Mahal after the Begum Vilayat Mahal of Awadh के नाम से भी यहाँ पर जानी जाती हैं चीज़ें, ठीक है। रॉयल परिवार जो अवध है उससे रिलेटेड आप लोग कनेक्ट कर सकते हैं। और इसलिए प्लेस जो है बेसिकली यहाँ पर ये एक तरीके से ये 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 गिवन गया, एक तरीके बोला है कि she was given this place to the government 1985 में, ठीक है। तो यानी कि एक तरीके से जो नहीं परिवार चलता रहता है, आता है। आज के में भी आप लोगों को गांधी जी के वंशज देखने को मिल जाते हैं, उनके जो पोतों के पोतों के पड़पोतों के वो इस तरीके से, ठीक है। तो उस तरीके से आप लोग यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हैं। तो इनको अगर रिस्टोर करना है तो कहीं ना कहीं अपनी हिस्ट्री को रिस्टोर करना है, क्योंकि आने वाले टाइम में जो जनरेशन है वो यहाँ पर समझ पाएगी। जो बात करें जिनके द्वारा दिया गया था यहाँ पर, उनकी जो डेथ हुई थी वो 1993 में हुई थी, ठीक है। तो यहाँ पर एक तरीके से बात की जा रही है, देखिए एक पर्टिकुलर इंसान जो रहता है वो यहाँ पर ओनर रहता है। पहले ओनर यहाँ पर ये थी जिनके द्वारा यहाँ पर ये दिया गया, उससे बाद में यहाँ पर जो है बेसिकली कौन बन जाता है, जैसे यहाँ पर जो साकियान महल, हालांकि ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बाकी प्रिंस ये अलीराज, अली राजा, ये इनकी डेथ फिर बाद में होगी, तो वो सब चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट क्या है मैं भी आप लोगों को बताऊंगा। यहाँ से ये कुछ एक आप लोग ओवरव्यू रख सकते हैं, पर लेकिन यहाँ से चीज़ें आप लोगों के लिए एग्जाम में बन सकती है। जैसे कि तुगलक डायनेस्टी यहाँ पर न्यूज़ में आ गई, तो तुगलक डायनेस्टी के बारे में आप लोगों से पूछा जा सकता है। तुगलक जो थे यहाँ पर एक तरीके से ये मुस्लिम डायनेस्टी थी, जिनको यहाँ पर जो एक तरीके से तुर्किक इनका ओरिजिन आप लोगों को देखने को मिलेगा। दिल्ली के ऊपर इनके द्वारा रूल किया गया यहाँ पर, और यहाँ पर इनका जो टाइम था वो स्टार्ट किया यहाँ पर तेरह सौ बीस के आसपास में। यहाँ पर यहाँ पर अगर बात करें एक तरीके से जब यहाँ पर एज्यूम जब यहाँ पर जो एक तरीके से एरिया जो है वो किसके कंट्रोल में आया, तो गजनी मलिक के कंट्रोल में आया, ठीक है। तो आगे चलकर आप लोगों ने सुना होगा टाइटल गया, गया, आप लोगों ने टाइटल, टाइटल सुना होगा जिसको बोलते हैं यहाँ पर गियास अल उद्दीन तुगलक, ठीक है। तो यहाँ पर ये पर्टिकुलर पर्सनैलिटी टाइटल की आप लोगों ने हिस्ट्री के अंदर पढ़ी होगी। अभी यहाँ पर इनके बारे में बात करूंगा, ठीक है, कौन कौन से जो रूलर हुए तुगलक डायनेस्टी में, और कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट भी मैं आप लोगों को यहाँ पर बताने वाला हूँ। इसी में यहाँ पर एक काफी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी थे मोहम्मद बिन तुगलक, ठीक है, जिनके द्वारा काफी लंबा एरिया जो है वो कवर किया गया और एक तरीके से काफी इंपॉर्टेंट रूलर भी माने जाते हैं। पर लेकिन यहाँ पर इंटरेस्टिंग चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी, मोहम्मद बिन तुगलक को एक तरीके से पढ़ा लिखा बेवकूफ भी बोला जाता है। मोहम्मद बिन तुगलक को आखिर पढ़ा लिखा बेवकूफ क्यों बोला जाता है? ये माना जाता है कि मोहम्मद बिन तुगलक साहब जो थे यहाँ पर, उनके द्वारा बेसिकली कुछ ऐसे डिसीजन लिए गए जो कि वैसे तो काफी समझदारी वाले डिसीजन थे, पर लेकिन उस टाइम के हिसाब से वो काफी आगे के डिसीजन थे। मतलब क्या है, मतलब यहाँ पर यह कि अगर मान लीजिए आप लोग आज की डेट में तो खैर एक अच्छी दुनिया में रह रहे हैं, पर लेकिन आप लोगों से बात की जाए कि आज की डेट से कम लगभग 25 साल पहले, यानी कि अगर मोटे मोटे तौर पर चलो मैं आप लोगों को 2000 से पहले लेकर चलूँ, ठीक है, 2000 से पहले लेकर चला जाए जब तक आप लोगों ने मेट्रो ट्रेन के बारे में सुना भी नहीं था, ठीक है। तो उस टाइम पर कोई आप लोगों को बोलता कि मेट्रो ट्रेन आएगी और जमीन के नीचे से जाएगी, तो आप लोग उसको क्या बोलते हैं? आप लोग बोलते हैं कि बेवकूफ़ इंसान है, ठीक है। आज के डेट में आप लोग देख रहे हैं पानी के अंदर से भी ट्रेनें बनाई जा रही हैं, पर लेकिन कुछ दिनों पहले इसी टाइम पर कोई बोलता पानी के अंदर से ट्रेन चलेगी, कह कि धरती पर ही चला ले, ढंग से पानी में चलाएगा, ऐसी ऐसी बातें आप लोगों को देखने को मिलती। पर लेकिन अब ये चीज़ें पॉसिबल हो पा रही है तो हम लोग इनके ऊपर ट्रस्ट करते हैं।
आज के में आप लोग जाते हैं कहीं पर कॉफ़ी वगैरह पीने, मूवी वगैरह देखने, तो कई बार टोकन मिलते हैं और टोकन देकर आप लोग सामान खरीद लेते हैं। तो जो टोकन होता है ना, वो टोकन वाला सिस्टम यहाँ पर मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा उस टाइम पर चलाया गया, ठीक है। टोकन करेंसी लेकर आया जो कि लोगों को समझ में नहीं आ रही थी, ऐसी ऐसी हरकतें देखने को मिली। अपनी कैपिटल ट्रांसफर की गई दिल्ली से तुगलकाबाद, और फिर यहाँ पर लगा कि यार गलत डिसीजन ले लिया, फिर उसको वापस लेकर गया। कुछ लोग आने में मर गए और कुछ जाने में मर गए, प्रेग्नेंट वुमेन, बुजुर्ग लोग सबको ले गया खींचकर कि हाँ पूरी एक तरीके से राजधानी बसानी है, पर लेकिन फिर वापस हो गया। तो ऐसी ऐसी हरकतें देखने को मिली। तो डिसीजन तो सही थे क्योंकि वो चाहता था सेंट्रल इंडिया में कैपिटल हो, ना कि नॉर्थ में, क्योंकि वहाँ पर अटैक अच्छे खासे होते रहते थे नॉर्थ इंडिया में। पर लेकिन टाइम के हिसाब से और जो जिस तरीके की व्यवस्था थी उसके हिसाब से वो अच्छे डिसीजन नहीं माने गए और उसकी वजह से दिक्कतें देखने को मिली। अभी बात करें यहाँ पर इनके बारे में तो गयासुद्दीन तुगलक तेरह सौ बीस से लेकर तेरह सौ पच्चीस तक रहे। मोहम्मद बिन तुगलक जो थे तेरह सौ पच्चीस से लेकर तेरह सौ इक्यावन तक रहे। फिरोज शाह तुगलक जो थे तेरह सौ इक्यावन से लेकर तेरह सौ अठासी तक रहे। मोहम्मद ये खान, ठीक है, कई सारे ऐसे लोग आप लोगों को देखने को मिलेंगे जो कि आए और गए, ठीक है, तो ये आप लोग समझ सकते हैं। ये यहाँ पर एक ड्यूरेशन रहेगा इनका कुछ टाइम के लिए, जो कि तेरह सौ अठासी में गयासुद्दीन तुगलक शाह सेकंड थे यहाँ पर तेरह सौ अठासी में। इसी के साथ में अबू बकर, तो यहाँ पर ये आप लोगों को देखने को मिलेंगे। कोल्ड हो गया यार बहुत ज़्यादा <laughs> आवाज़ में भी ना आप लोगों को थोड़ा सा डिफरेंस नजर आ रहा है, आवाज़ में, आवाज़ जो निकल रही है। तो अबू बकर, अबू बकर साहब जो थे, अभी ना छींक आने वाली थी, तो छींक आते आते छींक आते आते रुक गई। उन्हें तो फिर नहीं आती है तो फिर नाक में थोड़ी थोड़ी जो मीठी मीठी सी जो गुदगुदी होती है <laughs> तो वही वही वाली हो रही है। चलिए, तो अबू बकर जो आप थे यहाँ पर इनकी बात करें तो यहाँ पर ये इनका टाइम ड्यूरेशन आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो तेरह सौ नवासी से लेके ये बेसिकली नब्बे, मतलब तेरह सौ नवासी से नब्बे, ठीक है, तो ये देखने को मिला थर्टीन एटी नाइन से यहाँ पर थर्टीन नाइनटीन तक, ठीक है। इसी के साथ में यहाँ पर बात की जा रही है नसरुद्दीन मोहम्मद के बारे में, तो यहाँ पर ये थे तेरह सौ नब्बे से लेके तेरह सौ चौरानवे, ठीक है। इसी के साथ में हुमायूं ये थे यहाँ पर तेरह सौ चौरानवे से लेके तेरह सौ पचानवे, ठीक है। और नसरुद्दीन जो यहाँ पर महमूद ये थे तेरह सौ पचानवे से लेके चौदह सौ बयालीस तक। तो ये अलग अलग टाइम पर अलग अलग रूलर रहे यहाँ पर। तो मोहम्मद बिन तुगलक की कहानी सुना दी मैंने, पर लेकिन एक काफ़ी इंपॉर्टेंट रूलर आप लोगों को देखने को मिलेंगे यहाँ पर, ये थे फिरोज शाह तुगलक। फिरोज शाह तुगलक के द्वारा काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट काम किए गए। फिरोज शाह जो थे वो कजिन थे यहाँ पर मोहम्मद बिन तुगलक के, ठीक है। तो इनके द्वारा चीज़ों को आगे लेकर चला गया और इनके द्वारा कई सारे अच्छे अच्छे काम भी किए गए, ठीक है। ये संत थे यहाँ पर, ये संत थे यहाँ पर जो सिपाह राज थे, जो ब्रदर थे गयासुद्दीन के, ठीक है। तो ये एक तरीके से एक काफ़ी इंपॉर्टेंट रूलर यहाँ पर माने जाते हैं। और यहाँ पर एक तरीके से माना जाता है कि एक तरीके से कि इनकी जो मदर थी वो हिंदू थी, ठीक है, तो नाइला, ठीक है। बाकी बात करें इनके बारे में, इनके द्वारा काफ़ी अच्छे अच्छे काम किए गए। बेसिकली इनके द्वारा अगर बात करें इनकी ऑटोबायोग्राफी भी है वैसे तो, जिसको बोला जाता है यहाँ पर फतूहत ए फिरोज शाही, ठीक है। तो ये कई बार क्वेश्चन आप लोगों से बन जाते हैं। इनके द्वारा जैसे कि लोगों के लिए सराय बनवाई गई इनके लोगों के रुकने के लिए, इसी के साथ में सिंचाई के लिए काफ़ी अच्छा काम इनके द्वारा किया गया।
लोगों के लिए और भी जैसे पुरानी नहरें थी, तालाब थे जो खराब हो रखे थे, उनको फिर से उनके उनको रिकवर इनके द्वारा किया गया। तो ऐसे ऐसे काफ़ी अच्छे अच्छे काम इनके द्वारा किए गए, ठीक है। तो ये आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं एक यानी कि एक तरीके से जो जनता के फायदे के लिए होते हैं, पब्लिक वर्क और इंफ्रास्ट्रक्चर में काफ़ी इनका योगदान आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो इसलिए कई बार यहाँ पर इनसे रिलेटेड कई सारी चीज़ें आप लोगों से एग्जाम में पूछ ली जाती हैं। अब सारे अच्छे काम नहीं किए, कुछ बुरे काम भी आप लोगों को इनके देखने को मिलेंगे। जैसे कि हिस्ट्री में पहली बार किसी के ऊपर अगर ब्राह्मण के ऊपर टैक्स लगाया गया तो वो इनके द्वारा लगाया गया था। इनके द्वारा जो जजिया है वो सेपरेट टैक्स बनाया गया और टैक्स जो था वो ब्राह्मण के ऊपर इंपोज किया गया first time in the history of सल्तनत, ठीक है। जो दिल्ली सल्तनत थी उसकी हिस्ट्री में सबसे पहले जो इनके द्वारा यहाँ पर ये टैक्स लगाया गया, तो इसकी वजह से भी यहाँ पर जाना जाता है। इनके द्वारा यहाँ पर बेसिकली जो आप लोगों ने सुना होगा फिरोजाबाद, ठीक है, इसी के साथ में फतेहाबाद, ये हिसार फिरोज, ठीक है, जूनागढ़, ये जौनपुर बेसिकली फिरोजपुर, ये सारे यहाँ पर इसी इंसान के द्वारा जो टाउन थे वो फाउंड किए गए थे। तो यानी कि काफ़ी एक काम करने वाला इंसान था वैसे तो। इसी के साथ में यहाँ पर चैरिटी के लिए भी इनके द्वारा कुछ यहाँ पर स्टेब्लिश किया गया था, जिसको दीवाने दीवाने खैरात बोला करते थे, ठीक है। ये यहाँ पर इनके द्वारा यहाँ पर चैरिटी के लिए डायरेक्ट हॉस्पिटल भी बनाए गए थे अलग से यहाँ पर, ठीक है, जिसमें लोगों के एक तरीके से अच्छे इलाज किए जाते थे, उसको दार उल सफ़ीहा बोला जाता था बेसिकली, ठीक है। इसी के साथ में जैसे मैंने बताया यहाँ पर काफ़ी सारे अच्छे काम किए गए। बाकी के इनके द्वारा यहाँ पर डिपार्टमेंट ऑफ स्लेव भी बनाया गया, जिसको दीवाने जिसको दीवाने बंदगान बोला जाता था, ठीक है। तो ये सारे ऐसे नाम हैं जो आप लोगों से एग्जाम में पूछे पूछे जा चुके हैं ऑलरेडी। यही है इंसान जो कि द्वारा एफर्ट लगाया गया था अशोकन जो पिलर थे यहाँ पर उनको बेसिकली एक तरीके से डिकोड करने में, समझने के लिए, तो इनके द्वारा वो भी काम किया गया था। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, कंपेन भी चलाया गया था इनके खिलाफ, इनके द्वारा, जो बेसिकली एक तरीके से जो नगर कोट था, ठीक है, जो मोस्ट सक्सेसफुल कंपेन इनका रहा वहाँ पर उसके लिए अगेंस्ट जो नगर कोट, ठीक है। इनकी डेथ जो थी वो थर्टीन एट्टी एट में यहाँ पर इनकी डेथ हो गई थी। तो मतलब कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं इनके बारे में अगर कोई आप लोगों से पूछे। बाकी मैंने ऑटोबायोग्राफी इनकी बता ही दी, ये आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ से क्वेश्चन कई बार आप लोगों के बन जाते हैं। तुगलक डायनेस्टी के बारे में थोड़ा सा आप लोग जाकर रिवाइज कर लेना, थोड़ा सा मैंने बता दिया, तो इस तरीके से पढ़ाई करते रहो, ठीक है। क्वेश्चन है आप लोगों के सामने कि कौन था फाउंडर ऑफ तुगलक डायनेस्टी, तो याद रखेंगे यहाँ पर ये भी आप लोगों को बताया ज्ञात अल दीन तुगलक, ठीक है। तो ये यहाँ पर फाउंडर था। बाकी जो मेन चीज़ें थी वो स्टार्ट हुई थी गयासुद्दीन तुगलक से, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो कि आप लोग समझ सकते हैं। क्वेश्चन बन जाए तो कंफ्यूज मत होना। इसी के साथ में बोला गया कि यहाँ पर basically which of the following dynasty जो सक्सीड की गई तुगलक डायनेस्टी के द्वारा, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर आप लोगों को देखने को मिलेगा, वो कौन सी थी, आंसर है सी, सैयद, ठीक है। यानी कि एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं जैसे ही तुगलक डायनेस्टी जो है वो खत्म हुई उसके बाद में यहाँ पर सैयद डायनेस्टी आ गई यहाँ पर, और लगभग 1414 से लेकर ज़्यादा लंबे चले नहीं, यहाँ पर 1451 तक लगभग माना जाता है इनके बारे में, ठीक है। कुछ ज़्यादा है नहीं इनके बारे में अगर बात करें, मतलब थोड़ा बहुत हल्का सा इनके बारे में आप लोगों ने पढ़ा होगा हिस्ट्री के अंदर में, चार पांच ही इनके नेता रहे हैं बेसिकली। <laughs> उसके बाद में फिर जो आगे चल गई थी वो आगे थी लोधी डायनेस्टी, ठीक है। तो उसके द्वारा फिर भी एक ठीक ठाक ड्यूरेशन आ, पर लेकिन यहाँ से अगर बोले तो ये एक एंड फेज था। स्टार्टिंग में सारे अच्छे अच्छे जो आगे चले गए थे हिस्ट्री में जो भी रूलर थे उनके बारे में आप लोगों ने पढ़ा है, ठीक है। तो थोड़ा सा हिस्ट्री के ऊपर नजर डालते रहा करो, चीज़ें अच्छी अच्छी सीखने को मिलती रहेगी और अच्छे से लेकर आगे बढ़ते रहो, ठीक है। आगे चलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ की ओर। ये न्यूज़ आप लोग काफ़ी कुछ सिखा कर जाने वाली है। बेसिकली यहाँ पर बात करेंगे किसके बारे में, बात करेंगे यहाँ पर सिगरेट के बारे में। कई सारे इंसान ऐसे हैं जिनको स्मोकिंग का काफ़ी ज़्यादा शौक होता है, पर लेकिन रियलिटी में वो हेल्थ के ऊपर क्या इंपैक्ट डालती है वो भी आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है। अभी यहाँ पर ये क्यों न्यूज़ में है, क्योंकि अभी यहाँ पर अगर बात करें तो मेथेनॉल सिगरेट जो होती है उसको वो बैन करने की बात की जा रही है। तो Indian Express के अंदर कवर किया गया काफ़ी अच्छे से। तो यहाँ पर बेसिकली हेल्थ से रिलेटेड कवर कर सकते हैं जीएस पेपर थ्री के अंदर आप लोग इस टॉपिक को, ओके। यूएसए का फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन जो है उसके द्वारा प्रपोज किया गया रूल बैन करने के लिए मेथनॉल सिगरेट, ठीक है। और इसी के साथ में ऑल फ्लेवर जो सिगार होते हैं उनको भी बेसिकली बैन करने की बात की जा रही है। देखिए आज की डेट में ना आप लोगों ने नॉर्मली सुना होगा कि इंसान जो है वो सिगरेट पीना नहीं चाहता था, दोस्त ने मजे मजे में सिखा दी, और दोस्त ने सिखाई थी उसको जब उसकी उम्र थी अट्ठारह साल, और आज के डेट में उस इंसान की एज हो चुकी है अड़सठ साल। तो इतने लंबे समय तक लगभग अगर बात की जाए तो ये इंसान जो है, अगर मैं मोटे मोटे तौर पर बोलूँ तो पिछले पचास साल से सिगरेट पीने वाली कंपनी का कस्टमर बन गया है। सोचो कितने हज़ार रुपए की सिगरेट इंसान के द्वारा पी दी जाती है। तो यहाँ पर इसीलिए जो नए नए नहीं कहते नए नए लड़के होते हैं तो उनको यहाँ पर कोशिश की जाती है कि ऐसी आदतें लगाई जाएँ ताकि लंबे समय तक ये चीज़ें जो हैं वो चलती रहें, क्योंकि अगर ये आदतें बचपन में लग जाती हैं तो फिर पचपन तक चलती हैं, यानी कि बचपन में आदत लगा दो पचपन तक चलेगी। तो ऐसी चीज़ें आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो मुद्दा यहाँ पर ये रहता है कि बचपन में आदत लगा दो और फिर लंबे समय तक यहाँ पर चलती रहेगी, तो उसके चलते उनका काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा हो जाता है और ऐसे ही लोगों को बेसिकली पकड़ने की कोशिश भी करते हैं, ठीक है। तो इसी के चलते यहाँ पर बात की जा रही है, पर लेकिन बहुत सारे लोग जैसे खासकर यूएसए के अंदर जाओगे तो इन चीज़ों पर कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि यंग जो एडल्ट होते हैं और यहाँ पर जो काफ़ी लार्ज स्केल पर स्मोक करते हैं तो उनके ऊपर फोकस किया जा रहा है। तो यहाँ पर एफडीए जो है उसके द्वारा बोला गया नियरली 85% जो ब्लैक स्मोकर हैं, ठीक है, यूज़ करते हैं जो मेथनॉल सिगरेट है, कंपेयर टू 30% जो है वो वाइट जो यहाँ पर जो नॉर्मल सिगरेट होती है उसको यूज़ करते हैं, यानी काफ़ी लार्ज स्केल पर यहाँ पर ये चीज़ देखने को मिलेगी। पर लेकिन जब यहाँ पर एक तरीके से स्टडी की गई तो एस्टिमेट्स लगाया जा रहा है कि 50% ओवरऑल रिडक्शन इन स्मोकिंग, अगर बात करें age of 14 if the methanol cigarette एक तरीके से अनअवेलेबल, यानी कि अगर मेथनॉल सिगरेट जो है वो मिलती नहीं है तो 40% के करीब जो है, यहाँ 15% के करीब लोग जो हैं वो सिगरेट पीना छोड़ देते हैं। यानी कि जैसे मान लीजिए आप लोग कॉफ़ी पीनी पसंद है, कॉफ़ी नहीं मिली तो चाय नहीं पीनी है भाई साहब, कॉफ़ी पीनी छोड़ देनी है, वो वाली कैटेगरी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो उसी के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। इंडिया के बारे में बात करें तो हमारी कंट्री में अगर बात करें तो बैन तो नहीं है, अगर बात करें अभी यहाँ पर मेथनॉल वगैरह फ्लेवर वगैरह ये सारी चीज़ें, पर लेकिन आगे आने वाले टाइम में इन सब चीज़ों को काउंट करके हम लोग चल सकते हैं। अभी अपने देश के बारे में बात करें तो 26.7 करोड़ तबैको यूजर है हमारे देश में। ये इतने करोड़ बोल रहा हूँ मैं, एक करोड़ समझ सकते हैं आप लोग यहाँ पर कितनी बड़ी संख्या होती है, 26 करोड़ की बात की जा रही है। और मैक्सिमम 15 साल से स्टार्ट हो जाते हैं और फिर आगे बढ़ते चलते हैं। तो ये बोल रहा है ग्लोबल एडल्ट तबैको सर्वे, उसके द्वारा यहाँ पर स्टडी की गई अट्ठारह प्रतिशत जो पॉपुलेशन है वो यूज करती है स्मोक लाइक तबाकू, वो नहीं कहते को खैनी चबा रहा है वो सब चीज़ें, इस स्मोकिंग करती है सात के करीब और चार के करीब आप लोग को दोनों करते हुए नजर आएंगे। यानी कि इंसान जो है यहाँ पर हर तरीके के नशे करता है। तो वो गाना नहीं है, कौन सा वो यार मेरा हर एक नशा करता है, मुझसे वो बेवफा करता है, तो वाली चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो हर तरीके के नशे जो हैं वो लोग आप लोग करते हुए नजर आएंगे। अब देखने वाली बात यहाँ पर यह कि ये जो नशे इंसान कर रहा है वो आप लोग यहाँ पर एक तरीके से कितने उनसे बच रहे हैं, ठीक है, क्योंकि जब इंसान इस तरीके के नशे करता है तो आसपास के लोगों को भी लेकर डूबता है। तंबाकू जो है यहाँ पर इसमें कई सारे फ्लेवर देखने को मिलते हैं, ऐसा बताया जा रहा है इनके द्वारा। ये जो फ्लेवर है यहाँ पर ये एक तरीके से एक नहीं इंसान जो है उसको इंजॉय इंजॉयमेंट में स्टार्ट कर देता है, पर आगे चल के फिर दिक्कत क्रिएट करने लगते हैं। स्टार्टिंग में सुगंध अच्छी आ रही है ऐसा बोला जा रहा है, बाद में चल के फिर दिक्कतें आती हैं। कई बार तो लोग इसलिए पी लेते हैं क्योंकि पता चले कि सुगंध अच्छी आ रही है, घर वालों को पता नहीं चलेगा कि सिगरेट पी कर आया, चलो ये काम अच्छा है इसको कर लेते हैं। तो ऐसे भी इश्यूज आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेंगे, तो इनके बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। तो ये सारे इशू थोड़े से समझने वाले हैं यहाँ पर अगर देखा जाए। अगर बात करें कॉन्टिन्यूअस स्मोकिंग, अगर आप लोग नॉर्मली दो वीक तक इंसान करता है, ठीक है, तो यहाँ नॉर्मली उसके कोई ज़्यादा कॉन्सिक्वेंसेस देखने को नहीं मिलते हैं, पर लेकिन कॉन्टिन्यूअस अगर स्मोकिंग कर रहा है तो ये माना जा रहा है कि फिर यहाँ पर आप लोगों को जो है उसके असर दिखने स्टार्ट हो जाएंगे। यानी कि स्टार्टिंग में इंसान बोलता है चलो स्मोकिंग कर रहे हैं, चलो कोई नहीं यार स्मोकिंग कर ली, पर लेकिन इन स्टार्टिंग में कोई ज़्यादा इंपैक्ट नजर आता नहीं है। पर लेकिन अगर रेगुलरली ये चीज़ें कॉन्टिन्यूसली इसी वे में चलती रहती हैं तो फिर यहाँ पर समझ में आने लगता है कि भाई साहब कुछ गलत हो चुका है, ठीक है। अभी ये गलत ऐसा कुछ गलत हो चुका है कि अब इंसान जो है वो समझ भी नहीं पा रहा है कि इस गलत से बाहर कैसे निकलना है, तो इतनी ज़्यादा टफ कंडीशन यहाँ पर मिल जाती है। स्टार्टिंग में जो यहाँ पर ई सिगरेट बनाने वाली कंपनी थी, उन्होंने बेसिकली उन्हें मीठा मीठा बोलकर सिगरेट पिला दी, वो वाली बात थी, उन्होंने ये बोल बोलकर सिगरेट पिला दी लोगों को कि हाँ यार इससे तो आप लोगों की ज़िंदगी जो है बेसिकली सिगरेट छोड़ने में हेल्प करेगी और ज़िंदगी सुधर जाएगी। बहुत सारे बच्चों ने शौक शौक में सिगरेट पीना स्टार्ट कर दी यहाँ पर। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को देखनी पड़ेगी। तो मेथेनॉल सिगरेट जो है यूजुअली बोला जाता है कि अट्रैक्ट करती है जो यंग जनरेशन के लोग हैं, क्योंकि फ्लेवर्ड आप लोगों को चीज़ें देखने को मिलती हैं, तो एक तरीके से स्विच करने में हेल्प करती है जो रेगुलर सिगरेट है उससे। हाँ ठीक है, थोड़ा स्टैंडर्ड बन गया, ठीक है। तो कई बार ये बोला जाता है कि बैन कर दिया जाए तो यहाँ पर जो नए यूजर है उसको आने से बचाएगी, यानी कि जो लोग अभी यहाँ पर नए नए सिगरेट पीना स्टार्ट करते हैं, चलो फ्लेवर्ड सिगरेट पीते हैं, वो सब चीज़ें रहती हैं, उसकी भी एंट्री यहाँ पर बंद हो जाएगी अगर यहाँ पर इसके ऊपर थोड़ा सा फोकस दिया जाए तो। तो ये काफ़ी बड़ी बात आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी। नॉर्मली इशू ये निकल कर आता है कि यहाँ पर इस तरीके से जो सिगरेट पी रहा है तो उसको यहाँ पर कोई एक नहीं, एक क्या ठीक है सिगरेट थोड़ी ना है, ई सिगरेट पी रहा हूँ, ठीक है, तो ये वाली बातें आप लोगों को देखने को मिलेगी। पर लेकिन वो सिगरेट कब असली वाली सिगरेट में कन्वर्ट हो जाती है उसके बारे में हम लोग को पता भी नहीं चलते हैं। तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर समझने वाली हैं जिसको हम लोग को थोड़ा सा देखकर चलना पड़ेगा, तो उसी के ऊपर फोकस देने की बात की जा रही है, ठीक है। यहाँ पर अगर बात करें, अगर ऑल ओवर वर्ल्ड में आप लोगों को कुछ बातें बताऊं, इंडिया के अंदर भी बातें बताऊं, तो वो बात ये की जा रही है यहाँ पर, अभी मैंने आप लोगों को बताया यहाँ पर किसके बारे में, ग्लोबल एडल्ट टबैको सर्वे के बारे में, तो उसी के बारे में यहाँ पर बात करेंगे। 2009 से लेकर 10 के बीच में अगर बातें देखें और फिर यहाँ पर 16 से लेकर 17 के बीच में बातें देखें, तो इसके द्वारा बताया गया कि रिड्यूस हुए हैं 15 से लेकर 24 ईयर के जो रिड्यूस हुए हैं इंडिया के अंदर में, 18 से लेकर यहाँ पर लगभग 12 पहुंच गए हैं, ठीक है। एक तरीके से बात करें यहाँ पर तो यहाँ पर तबैको की यूजर की संख्या जो है फिलहाल अभी रिड्यूस होती आ रही है, पहले बहुत ज़्यादा बड़ी कॉमनली देखने को मिल जाते थे, ठीक है। पर लेकिन दूसरी साइड में अगर जाएंगे अगर यहाँ पर अमेरिका के अंदर में, तो यहाँ पर इस तरीके जो यहाँ पर इंक्रीज हुए हैं जो तबैको ये यूज़ करने वाले लोग, ठीक है, तो यहाँ पर उनके शौक बढ़ गए हैं, हमारे शौक अभी छूटते जा रहे हैं। कनाडा के अंदर यहाँ पर ये माना जा रहा है कि जब मेथनॉल सिगरेट जो है वो बैन की गई तो आठ प्रतिशत के लोग ऐसे थे जिन्होंने स्मोकिंग जो है वो क्विट कर दी, ठीक है, एक तरीके से, ठीक है। तो ये भी आप लोग समझ सकते हैं। तो आठ प्रतिशत मोर जो मेथनॉल स्मोकर थे वो क्विट करे smoking than non methanol smoker की कंपेयर में। तो यानी कि इंपैक्ट तो डाल रही है, ये नहीं मिल रही तो कुछ नहीं करना है। सिंगापुर के अंदर में फ्लेवर्ड सिगरेट काफी ज्यादा आप लोगों को देखने को मिलेगी, ये बताया गया। तो इसकी वजह से काफी ज्यादा दिक्कत क्रिएट होती है। तो यहाँ पर एक तरीके से संख्या बढ़ती जा रही है, अगर इसी तरीके से यूज करते रहे तो आने वाले पचास साल में बारह प्रतिशत और लोग इसमें एंट्री कर लेंगे। तो यानी कि इससे दिक्कतें देखने को मिलेगी। पर लेकिन अगर बैन कर दी तो दस प्रतिशत के करीब यहाँ पर अभी जो है वो चीज़ें छूट सकती हैं। यानी कि बैन करने का देखिए सही तरीका तो ये रहता है कि एक तरीके से अवेलेबल ही ना हो तो इंसान क्या करेगा, ठीक है। तो एक कुछ दिनों तक तो इधर उधर सर मारेगा, उसके बाद में फिर उसको समझ में आ जाएगा कि हाँ यार छोड़ ही देना चाहिए। तो इस तरीके से आप लोग चीज़ों को समझ सकते हैं। ऐसे ही बोला जाता है, मान लीजिए आप लोग आज के दिन पढ़ाई करने बैठ रहे हैं, मोबाइल को थोड़ा दूर रख दो, ठीक है, कुछ दिनों तक सर में दर्द रहेगा, देख लेते हैं कुछ मैसेज तो नहीं आ गया, देख लेते हैं कुछ और तो बात नहीं हो गई है, पर लेकिन उसके बाद में समझ में आ जाएगा कि हाँ ये दिमाग खराब करने वाली चीज़ है, इसको साइड में फेंकने में ही अच्छा है। तो इसलिए यहाँ पर आप लोगों को उसको मैनेज करना चाहिए। फर्स्ट कंट्री थी वर्ल्ड में जिसके द्वारा बैन किया गया मेथनॉल सिगरेट, वो थी ब्राजील। तो दो हज़ार बारह में इसके द्वारा बैन किया गया। कनाडा के द्वारा बैन किया गया यहाँ पर सिगरेट दो हज़ार सत्रह में, यूरोपियन यूनियन के द्वारा दो हज़ार बीस में। यूके के अंदर अगर बात करें थ्रू आउट द यूके बस बेसिकली बचा हुआ है, ठीक है, यूरोपियन यूनियन के द्वारा तो अभी देखा जाए तो ठीक है, तो अडेप्ट कर लिया गया है बैन, क्योंकि यूके तो अभी बाहर भी निकल गया है। तुर्की, मोल्दोवा और इसी के साथ में इथोपिया, ये भी मैथोल कर रहे हैं, बैन, बैन कर रहे हैं बेसिकली मेथनॉल सिगरेट। तो मेथनॉल सिगरेट को यहाँ पर बैन करने की बात की जा रही है। इसके चलते यहाँ पर अपील भी की जा रही है कि यहाँ पर यार इसको बैन किया जाए कि यहाँ पर आने वाले टाइम में लोगों की हेल्थ को संभाला जा सके। यहाँ पर अगर आप लोग मूवी देखने चाहते हैं, हालांकि आप लोगों को ये थिएटर में देखने को मिल जाता है कि क्या क्या बीमारियां देखने को मिलती हैं, तो रिस्क क्या रहते हैं स्मोकर को, तो ये सारी बीमारी आप लोगों को देखने को मिलेगी। कैंसर से रिलेटेड ये सारे कैंसर हो सकते हैं जो कि यहाँ पर लाइन से दे रखे हैं, और वैसे भी कई सारी डिजीज आ सकती हैं, ठीक है, तो ये भी बीमारी आप लोगों को देखने को मिल सकती हैं। तो यानी कि अगर इंसान जो है उसकी बॉडी को ढंग से देखा जाए तो बॉडी ऐसे बनी नहीं है कि वो स्मोकिंग करे, पर हम लोगों ने उसको स्मोकिंग करने के लिए इतना फोर्स किया है कि आज के डेट में हम लोग स्मोकिंग कर रहे हैं। इवन कई सारी महिलाएं स्मोकिंग करती है तो प्रेग्नेंट जो प्रेगनेंसी के टाइम पर स्मोकिंग करती है तो उसकी वजह से काफ़ी दिक्कत होती है। तो यहाँ पर ऑक्सीजन जो है वो कम रहती है, इसकी वजह से बेबी के ऊपर इंपैक्ट पड़ता है, ठीक है, बेबी की हार्ट रेट के ऊपर इंपैक्ट पड़ता है, मिसकैरेज होने के चांसेस यहाँ पर बढ़ जाते हैं, ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। लो बर्थ वेट भी आप लोगों को बेबी का देखने को मिल सकता है यहाँ पर, और हो सकता है कि उसके अंदर भी कोई जो बेसिकली रेस्पिरेटरी यानी कि लंग की बीमारी देखने को मिले। यानी कि आप लोगों का मजा जो है सिगरेट पीने का एक बच्चे के ऊपर क्या इंपैक्ट डाल सकता है वो भी आप लोग यहाँ से अंडरस्टैंड कर सकते हैं। यानी कि बोलने का मतलब यहाँ पर यह है कि इंसानों को समझना पड़ेगा कि उसको कितने लेवल पर कौन सा काम करना है। अगर ये चीज़ें समझ में नहीं आएंगी तो आगे आने वाले टाइम में काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव इंपैक्ट देखने को मिलेगा। तो उसी के चलते यहाँ पर बातें की जा रही है। इंडिया के अंदर बैन नहीं है अगर मेथनॉल सिगरेट के बारे में बात करें तो हम लोग तो अच्छे खासे अभी चीज़ों को यूज़ करें, पर लेकिन कानून जरूर है। Cigarette and other tobacco product prohibition and prohibition of advertisement and regulation of the trade and commerce, जो production supply and distribution act है दो हज़ार तीन का, तो इसके बारे में बात करें तो यहाँ पर इसको बोलते हैं बेसिकली कोप्टा, ठीक है, कोटपा, तो ये इंक्लूड करता है कि एक तो एडवर्टीजमेंट पर रिस्ट्रिक्शन लगा सकते हैं, ठीक है, प्रमोशन और स्पॉन्सरशिप पर आप लोग टबैको प्रोडक्ट पर यहाँ पर बंद कर सकते हैं, promotion smoking in the public place में आप लोग रोक सकते हैं। इसी के साथ में सेल को प्रोहिबिट कर सकते हैं माइनर यानी कि छोटे बच्चों को जिनको यहाँ पर अलाउ नहीं है। इसी के साथ में प्रोहिबिशन कर सकते हैं रेडियस, खासकर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन जहां पर बच्चे पढ़ने जाते हैं वहां पर ये चीज़ें नहीं देखने को मिले। इसी के साथ में यहाँ पर मैंडेटरी यहाँ पर एडप्शन किया जा सकता है कि एक तरीके से पिक्टोरियल वार्निंग, यानी कि उस पर लिखा होना चाहिए आधे से ज़्यादा पर कि ये कैंसर है, हालांकि वो पढ़ता कोई नहीं है, सबको पता है कैंसर है, हम देख लेंगे कैंसर है, कई सारे तो ये देखने को मिलेगा। जैसे कुछ लोग पीते हैं तो जैसे बातें वगैरह दोस्त वोस्त नहीं थे कि हाँ सिगरेट पी रहा है चलो, तो मैंने कहा छोड़ दो यार सिगरेट, कह रहा है कि मैं लोगों को ये बता रहा हूँ कि हाँ सिगरेट पीने से नुकसान होता है तो आप लोग सिगरेट नहीं पियो, अगर मुझे कुछ हो गया तो इसका मतलब देखो मैं सोसाइटी के लिए, समाज के लिए उदाहरण बन जाऊंगा कि हाँ सिगरेट पीने से जो है जान चली जाती है, तो देखो मैं कितना महान काम कर रहा हूँ, ठीक है। ऐसे ऐसे बेतुके <laughs> भी आप लोगों को बेसिकली बात करते हुए लोग नजर आ जाएंगे, ठीक है। तो ऐसी चीज़ें आप लोगों को देखने को मिल जाती है, मतलब क्लासमेट टाइप के कई बार ऐसे देखने को मिल जाते थे लोग, ठीक है। या फिर यहाँ पर जब भी कहीं पर ना बहुत सारे पड़ोस में कई सारे दोस्त आप लोग इस तरह, दोस्त क्या बोला जाए बेसिकली वही है, जान पहचान थोड़ी बहुत, हाँ ये जानता है ये इंसान है, ठीक है, तो वो वाली चीज़ें हैं। तो ये चीज़ें हैं यहाँ पर। सेंटर के द्वारा बात करें तो बैन करने की बात की गई थी यहाँ पर सिगरेट को, ठीक है। उसी के साथ में यहाँ पर कई सारे रूल भी थे यहाँ पर, जिस तरीके से हुक्को हुक्का हो गया, ठीक है, फ्लेवर्ड हुक्का हो गया, तो ये सारी चीज़ें भी पब्लिक प्लेस में बैन की गई। तो इसके चलते देखिए चीज़ें तो सुधरती हैं, पर लेकिन कितना यहाँ पर आज के में देखने को मिलेगा ऑल ओवर वर्ल्ड में अगर डेथ आप लोग देखें तो बहुत सारे लोगों की यहाँ पर डेथ होती है स्मोकिंग की वजह से। यहाँ पर आज के डेट में अगर बात की जाए तो ऐसा नहीं है हमारे ही देश में दिक्कत है, ये ऑल ओवर वर्ल्ड में आप लोगों को यहाँ पर प्रॉब्लम नजर आएगी इसके, इसकी वजह से बीमारी फैलती हुई भी आप लोग काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है। तो ये कुछ बातें हैं जो कि आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले क्वेश्चन है, सबसे पहले आप लोगों के सामने यहाँ पर बात की जा रही है, ये है गायनेकोमस्टिया, ठीक है। तो गायनेकोमस्टिया जो है बेसिकली बोला जा रहा है ये एक तरीके से जब एनाबॉलिक जो स्टेरॉइड है उनको यूज़ किया जाता है तो ये बीमारी देखने को मिलती है। तो यहाँ पर आप लोगों को ये बताना है कि ये जो बीमारी है इसमें क्या होता है। तो growth of the breast in a man, यानी कि जो पुरुषों में स्तन होते हैं उनकी उनमें बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी हो जाती है। Growth of the height of the man, growth of the shoulder of the man, और या फिर यहाँ पर above, none of the above, यानी कि कोई सा भी आंसर नहीं है। सही आंसर क्या है ये आप लोग का आर्टिकल के अंदर मिलेगा, काफी इंपॉर्टेंट यहाँ पर ये आर्टिकल अभी रिसेंटली न्यूज में है, Indian Express के अंदर यहाँ पर कवर किया गया है एनाबॉलिक स्टेरॉइड के बारे में, ठीक है। उसी के साथ में इंपैक्ट क्या है हेल्थ के ऊपर वो भी हम लोग जानेंगे। तो ये यहाँ पर आप लोग इसको कवर कर सकते हैं UPSC प्रीलिम्स जीएस पेपर थ्री के अंदर में, और इसी के साथ में हेल्थ के साथ में आप लोग इस टॉपिक को कवर करके देख सकते हैं। तो ये काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक आप लोगों के लिए यहाँ पर ये बन जाएगा, ठीक है। बेसिकली हुआ क्या है अभी अगर इसके बारे में बात की जाए तो दो ओलंपियन हैं जिनको बैन किया गया नोएडा में यहाँ पर, और ये क्या कर रहे थे, फेक यहाँ पर बेसिकली सप्लीमेंट बेच रहे थे। तो यहाँ पर दो करोड़ के करीब यहाँ पर एनाबॉलिक स्टेरॉइड जो है इनसे रिकवर किए गए, और ये फेक थे बेसिकली। तो ये आप लोग समझ सकते हैं, एक तो ओलंपिक में पार्टिसिपेट करने वाले लोग और ऐसी चीज़ें कर रहे हैं, तो ये अपने आप में ही काफ़ी बड़ी बात है। तो नॉर्मली आप लोगों ने देखा होगा जिम में जाके बॉडी बिल्डिंग करनी है, तो ऐसे इंसान आप लोगों को देखने को मिलेंगे जो ओलंपिक में पार्टिसिपेट कर सकें और पैसा कमाने के लिए लोगों को बर्बाद किया जा रहा है। तो इसलिए कभी भी जिम में जाओ, इस तरह की हरकतें देखने को मिले तो थोड़ा सा इन सब चीज़ों से यार बच के रहो, क्योंकि बहुत सारे इश्यूज ऐसे देखने को नॉर्मली मिल जाते हैं। तो यहाँ पर इनको पकड़ा गया। तो ये एनाबॉलिक जो स्टेरॉइड होते हैं इनके बारे में अगर मैं आप लोगों से बात करूँ तो ये एक तरीके से मेल हार्मोन्स होते हैं जिनको आप लोग टेस्टोस्टेरोन बोलते हैं ना। तो यहाँ पर ये जो एनाबॉलिक जो स्टेरॉइड होते हैं जो नॉर्मली नेचुरली बॉडी में बनते हैं, तो यहाँ पर एक तरीके से एनाबॉलिक स्टेरॉइड ये नॉर्मली जिसे टेस्टोस्टेरोन टेस्टोस्टेरोन जो होते हैं बॉडी में बनते हैं। तो यहाँ पर ये वाले क्या रहते हैं, <clears throat> ये लैब में बाहर से बनाए जाते हैं और बॉडी के अंदर इनको इंजेक्ट किया जाता है हार्मोन्स को बढ़ाने के लिए, ठीक है। तो डिफरेंट टाइप ऑफ स्टेरॉइड आप लोगों को देखने को मिलेंगे। अगर इनके बारे में बात की जाए तो बहुत सारे लोग इनका इस्तेमाल करते हुए पाए जाते हैं बॉडी में इनको अपनी वो नहीं कहते मसल्स बनाने के लिए, तो नॉर्मली लोग जो है उनका इस्तेमाल करते हुए पाए जाते हैं। तो उसी के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। तो नॉर्मली अगर कंडीशन के बारे में यहाँ पर बात करूँ तो अभी सिचुएशन ये है कि लोग पैसे के लिए कुछ भी कर रहे हैं, ठीक है, और लोग बॉडी बनाने के लिए कुछ भी कर रहे हैं, तो उसमें एक बैलेंस बनाने की जरूरत है। तो उसी के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। एनाबॉलिक जो स्टेरॉइड है यहाँ पर एथलीट जो हो गई, स्पोर्ट पर्सन जो है वो यूज़ कर रहे हैं, हालांकि ज़्यादा नहीं है पर लेकिन फिर भी मिसयूज आप लोगों को देखने को मिलेगा, पर लेकिन पकड़ा जाता है। जिम ट्रेनर काफ़ी ज़्यादा इनको इस्तेमाल करते हुए पाए जाते हैं। उसी के चलते अगर बात करें यहाँ पर सबसे बड़ी बात यहाँ पर ये होती है कि इनका यूज़ जो है वो काफ़ी लिमिटेड होना चाहिए और वैसे होना चाहिए तो डॉक्टर की सलाह के ऊपर होना चाहिए। पर लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं होता है, ये इस तरीके से है कि इंसान जो है उसने इस्तेमाल करना स्टार्ट कर दिया और फिर किसी को भी सलाह देता है कि हाँ कर ले यार, ठीक है मैंने भी किया था, तो वो वाली चीज़ ज़्यादा देखने को मिलेगी। हालांकि इनकी वजह से यहाँ पर बहुत सारी दिक्कतें होती हैं, पर लेकिन अगर स्टेरॉइड के बारे में डॉक्टर जो है वो बोलते हैं अगर किसी को दिया जाना है, जैसे कि एल्डरली हो गया, ठीक है, किसी में मसल की कमी है, ठीक है, तो वो दिक्कतें देखने को मिलती है, तो उसको नॉर्मली सजेस्ट कर दिया जाता है। एनीमिक जो पेशेंट है उनके अंदर भी कई बार यहाँ पर ये सजेस्ट किया जाता है। पर लेकिन यहाँ पर अगर बात करें कई सारी दिक्कतें यहाँ पर देखने को मिलती है। नेचुरल नेचुरल चीज़ें होती हैं, ऐसी चीज़ें हैं वो दिक्कत क्रिएट करती हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि यहाँ पर ये दवाई नहीं है, ये दवाई भी है, कुछ डॉक्टर्स इनको यूज़ करते हैं, जैसे कि ओस यूज़ कहते हैं इनका किसमें यहाँ पर, यह ओस्थियोराइटिस, ठीक है। तो यहाँ पर इसमें क्या रहेगा, इसमें जो बेसिकली अगर बात की जाए तो यहाँ पर जो बात की जाती है कि कंडीशन जो होती है बोन्स की, ठीक है, तो उसको लेकर यहाँ पर ये इलाज आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो यानी कि एक तरीके से यहाँ पर ये यूज भी कहते हैं ट्रीटमेंट के तौर पर, पर लेकिन नॉर्मली इसको अलग तरीके से यहाँ पर देखा जा रहा है आज के डेट में। जो एनाबॉलिक स्टेरॉइड है उनका मिसयूज काफी ज्यादा है यहाँ पर मसल का जो शेप बढ़ाने के लिए, नहीं आर्नोल्ड बनना है हर एक इंसान को, तो वो वाली चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगी। यहाँ पर बात की गई भुवनेश्वर के अंदर जब स्टडी की गई, यहाँ पर पाया गया 74 यहाँ पर पार्टिसिपेंट थे, यहाँ पर प्रोफेशनल बॉडी बिल्डर थे। देखा गया यहाँ पर कि कितने लोग यहाँ पर इसको यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखा गया 18.9% जो थे वो स्टूडेंट थे यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ की प्रोफेशनल एथलीट के साथ में यहाँ पर ये लोग भी आप लोग को यूज करते हुए पाए जाएंगे। इसी के साथ में नो कंक्रीट एस्टिमेट की कितने हैं आज के में, जम्मू एंड कश्मीर के अंदर भी लगभग यहाँ पर एथलीट पाए गए थे जो यूज कर रहे थे। पर लेकिन दिक्कतें क्या है एनाबॉलिक स्टेरॉइड के अंदर में, इसकी वजह से हेयर फॉल होने लगता है, चेहरे पे बेसिकली कई बार मुहासे निकलने लगते हैं। अगर ज़्यादा यूज़ किया जाता है इसकी वजह से तो यहाँ पर गाइनोकोमेस्टिया, यानी कि आप लोगों के जो बेसिकली बॉडी है उसके अंदर डिफरेंट चेंज आने लगेंगे, जैसे कि ब्रेस्ट जो है बन जाएगी इंसान की, यानी कि इंसान के अंदर में ब्रेस्ट आप लोगों को दिखनी स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। ऐसा लगेगा कि जैसे एक तरीके से यहाँ पर जो इंसान है उसको ऐसा लगेगा कि किसी कि एक वुमेन की जैसे ब्रेस्ट है वो वाली नॉर्मली ये चीज़ें वुमेन में होती है बच्चों को दूध पिलाने के लिए, पर लेकिन अगर मेल में भी यहाँ पर ये कंडीशन बनने लगे तो इसका मतलब ये है कि उसके अंदर जो है ये वाले हार्मोन्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं। तो ये वाली कंडीशन यहाँ पर निकल कर आती है। इस तरीका एक तरीके से ज़्यादा यहाँ पर एस्ट्रॉइड यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। इसकी वजह से यहाँ पर वुमेन को भी काफ़ी सारी दिक्कतें देखने को मिलती हैं, उनके चेहरे पर फेशियल हेयर आ जाते हैं, ठीक है, गुस्सा आने लगता है पागलपन टाइप में, और डिसीजन मेकिंग में भी दिक्कत होने लगती है। किडनी में फेलियर के भी चांसेस यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। इसी के साथ में लीवर डैमेज होने के, हाई ब्लड प्रेशर और ये भी कई सारे इश्यूज देखने को मिलते हैं। पर लेकिन इससे तो डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है। गाइनेकोमेस्टिया, ये यहाँ पर बेसिकली मैन बूब्स भी इनको बोलते हैं, ये यहाँ पर ऐसी प्रॉब्लम क्रिएट कर देते हैं, ठीक है। तो इसको हम लोग को समझना पड़ेगा कि कैसे यहाँ पर इसको टैकल करके चलना है, ठीक है। तो अगर यहाँ पर अगर इसका इलाज नहीं निकाला गया तो आने वाले टाइम में बहुत सारे इशू देखने को मिलते हैं। यहाँ पर बहुत सारे नेगेटिव इफेक्ट हैं। ये वाली पिक्चर आप लोग समझ पाएंगे, गंजापन हो जाता है, ब्लड क्लोटिंग में दिक्कत होने लगती है, ठीक है। इसी के साथ में किडनी लीवर फेलियर होने लगता है। इसी के साथ में यहाँ पर जो स्पर्म काउंट होता है वो भी यहाँ पर कम हो जाता है। तो ये आप लोग समझ सकते हैं, एक नपुंसकता का भी इंसान जो है वो शिकार यहाँ पर बनने लगता है, ठीक है। यानी कि यहाँ तक भी देखा गया है जो कि यहाँ पर जो इरेक्टाइल डिसफंक्शन यानी कि नपुंसकता का शिकार इंसान बनने लगता है अगर मिसयूज इनका एक तरीके यूज जो है वो बिना गाइडेंस के बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो इसलिए जरूरी है यहाँ पर इनके बारे में जानना। उन्हें कहते हैं किसी भी चीज़ को अगर समझो जानो उसी के बाद में उसको चीज़ों को लेना या इस्तेमाल करना करो। इस तरीके ऐसे नहीं है किसी ने बोल दिया बस आप लोगों ने उठाकर उसको इस्तेमाल करना स्टार्ट कर दिया, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो है बेसिकली मैंने अभी आप लोगों को बताया, यहाँ पर इसके बारे में अगर पूछे तो आप लोग याद रख सकते हैं। ये बेसिकली ग्रोथ करता है ब्रेस्ट इन द वुमेन, वो सॉरी मैन, ठीक है। तो यहाँ पर ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो यहाँ से आप लोगों को कोई क्वेश्चन बन जाए तो याद रखिएगा यहाँ से इस तरीके से ये आप लोगों से क्वेश्चन ही बन सकता है। तो बेसिक इन्फॉर्मेशन थी, माइंड में कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो ये वाला आर्टिकल और जो मैंने आप लोगों से डिस्कस किया है यहाँ पर हेल्थ वाले दोनों आर्टिकल थे यार, ये इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरीके की चीज़ें आप लोग अगर सीखा करो तो किसी और को भी उसके बारे में बताया करो। ये चीज़ें आप लोगों को अपने तक ही लिमिटेड नहीं रखनी है। अपने तक लिमिटेड रखने का मतलब है कि सोसाइटी में आप लोग इंप्रूवमेंट ही नहीं चाहते हैं, तो इसलिए ऐसी चीज़ें कोई देखने को मिलती है तो दूसरों को बताया करो, ठीक है। आगे चलते हैं, यहाँ पर आप लोग को देखने को मिलेगा 5G के ऑक्शन के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है और आने वाले टाइम में आप लोगों को 5G देखने को मिलेगा। तो UPSC prelims GS paper 3 science and tech के अंदर आप लोग यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हैं। 5G को रोल आउट करने की बात की जा रही है अगस्त सितंबर के टाइम पर हमारे देश में, और अलग अलग कंपनी जो है वो इसमें इन्वेस्टमेंट कर रही है। पर एक सबसे बड़ा जो इशू यहाँ पर निकल कर आ रहा है वो है प्राइसिंग का। मतलब क्या है, आप लोग ये सोचिए आज के डेट में आप लोग मोबाइल फोन यूज कर रहे हैं, उसमें नेटवर्क आते हैं एयरटेल के, जियो के या फिर किसी और के, तो वहां पर उनके द्वारा एक प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर यानी कि ढांचागत विकास किया गया। यानी कि पहले आप लोग जब यहाँ पर वन जी यूज किया करते थे, two point four K B P S speed आया करती थी। भाई साहब सोच लो कि यहाँ पर बस बात हो जाए तो बहुत बड़ी बात है।
आगे टू जी आ गया, ठीक है, सिक्सटी फोर के बी पी एस आने लगी, digital voice plus sample data आप लोग, सिंपल डेटा आप लोग यहाँ पर देखते हैं थोड़ा बहुत, ठीक है। थ्री जी में आकर थोड़ा चेंज हुआ, यहाँ पर 2000 के बी पी एस की स्पीड बढ़ी और ब्रॉडबैंड आनी स्टार्ट हो गए। फिर यहाँ पर फोर जी आया, इसने चीज़ें चेंज करी, और जब फोर जी आया तब लोगों ने यहाँ पर, आज के में मैं आप लोगों को ऑनलाइन पढ़ा रहा हूँ, ये फोर जी की करामात है, वरना यहाँ पर ये चीज़ें पॉसिबल ही नहीं हो पा रही थी। अब फाइव जी जो है यहाँ पर वो आप लोगों को देखने को मिलेगा, तो वो काफ़ी अच्छे लेवल पर, तो यहाँ पर वन जी बी पी एस आप लोग यहाँ पर स्पीड देखने को मिलेगी, तो ये काफ़ी अच्छे लेवल पर आप लोगों को यहाँ पर चीज़ें नजर आएगी। जे खासकर यहाँ पर जो आप लोग बोलेंगे कि यहाँ पर एक रियल टाइम में चीज़ें बताई जा सकेंगी, यानी कि काफ़ी अच्छे लेवल पर इंटरनेट यूज़ यहाँ पर होता हुआ नजर आएगा। यानी कि ये एक ऐसा एरिया है जो कि आने वाले टाइम पर इंटरनेट की दुनिया को चेंज करने वाला है, जो फाइव जी यहाँ पर आएगा। तो इसके चलते क्या करना पड़ेगा, जो जो भी कंपनी है यहाँ पर इस एरिया में काम कर रही है उनको अपना ढांचागत विकास करना पड़ेगा, उनको अच्छे लेवल पर चीज़ें लेकर चलनी पड़ेगी, वरना दिक्कतें देखने को मिलेगी। तो इसके चलते आप लोग यहाँ पर चीज़ों को समझ सकते हैं। यानी कोई भी कंपनी अगर यहाँ पर आज के डेट में काम कर रही है तो उसको समझना पड़ेगा कि इसमें इन्वेस्टमेंट करना है इस फील्ड में, तो ही जाकर चीज़ें जो हैं वो सुधर पाएगी। अगर नहीं इन्वेस्टमेंट करेंगे तो फिर चीज़ें नहीं सुधरेंगी। तो चीज़ें सुधारने के लिए यहाँ पर जरूरी है कि यहाँ पर एक तरीके से इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, वरना पुराना जो चल रहा है वही चलता रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरीके से आप लोग चीज़ों को समझ सकते हैं। इस यहाँ पर बेसिक मुद्दा यहाँ पर यार देखो ये है कि आज की डेट में अगर यहाँ पर ये ढांचा बढ़ता है तो उसके साथ में कई सारे और भी आप लोगों को जॉब के पॉइंट ऑफ से बात की जाए और भी कई सारे इशू के पॉइंट ऑफ से, जैसे मान लीजिए आज की डेट में इंटरनेट अच्छा यूज होने लगा, ठीक है, तो और बहुत सारी अपॉर्चुनिटी लोगों के हाथ में यहाँ पर लगनी स्टार्ट हो जाएगी। पर लेकिन स्पेक्ट्रम की जो प्राइस है वो काफ़ी ज़्यादा हाई है, इसकी वजह से टेलीकॉम जो कंपनी है वो यहाँ पर मिनिस्टर साहब को बोल रही है यार थोड़ा सा कम करो ताकि हमारी ज़िंदगी जो है वो थोड़ी सुधरे। तो उसके चलते यहाँ पर ये न्यूज़ में आ रहा है। मोर और लेस अगर बात की जाए तो देखिए ऑक्शन जो होना है उसके टाइम पर देखा जाएगा लगभग जून के महीने में क्या क्या यहाँ पर चीज़ें को इंक्लूड करके चलना है, पर लेकिन प्राइसिंग जो है उसको देखा जाएगा कि लॉजिकल प्राइसिंग रखी जाए ताकि हमारी कंट्री में इन्वेस्टमेंट कर रही है जो कंपनी वो यहाँ पर इन्वेस्टमेंट यहाँ पर कर सके। मोर देन यहाँ पर बात की जा रही है वन लाख जो मेगा हर्ट्स है वो आप लोगों को देखने को मिलेगा, रिकमेंड किया जा रहा है ऑप्शन के लिए। तो इससे आने वाले टाइम में काफी कुछ आप लोगों को देखने को मिलेगा। और लगभग यहाँ पर जो स्पेक्ट्रम है वो रिजर्व किया जाएगा प्राइसिंग पांच लाख करोड़ फॉर बीस साल के लिए, यानी कि पांच लाख करोड़ यहाँ पर बीस सालों के लिए यहाँ पर देखने को मिलेगा। फाइव जी के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है, पर लेकिन हर एक चीज़ के कुछ फायदे और कुछ नुकसान आप लोगों को देखने को मिलते हैं। आप लोग बोलोगे हैं फाइव जी के भी नुकसान है, जी हाँ फाइव जी के भी नुकसान है, वो बाद में बताऊंगा, पहले फायदे देखते हैं, ठीक है। फायदे क्या क्या है, यानी कि प्रोज क्या क्या है। हाई स्पीड आप लोगों को देखने को मिलेगी शानदार डिवाइस के, जो आप लोगों को फोर जी में देखने को मिलती है, उसके कंपेयर में एक और हाई लेवल पर आप लोगों को चीज़ देखने को मिलेगी। लो लेटेंसी, ये काफी इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में समझिए। मान लीजिए मैं वीडियो आप लोगों को लाइव पढ़ाने लगूं, लाइव पढ़ाने लगूं तो आप लोग जो वीडियो देख रहे हैं और जो मैं यहाँ से बोल रहा हूँ उसमें जब थोड़ा सा गैप आता है तो वो लेटेंसी आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो लेटेंसी जितना ज़्यादा कम होगा उतना ही ज़्यादा अच्छा है, बेसिकली ये बोला जाता है। तो उसी के चलते यहाँ पर चीज़ देखने को मिल रही है कि यहाँ पर उसमें कमी होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो है बिल्कुल बहुत ही कम करेगा और वर्चुअल रियलिटी को और ज़्यादा एफिशिएंसी में लेकर आएगा, यानी कि लोग जो है उसको ऐसा लगेगा कि हाँ अभी बिल्कुल इसी टाइम पर सारी चीज़ चल रही हैं, कोई भी उसमें गैप देखने को नहीं मिलेगा। इंक्रीज करेगा capacity as compare to hundred time जो फोर जी में थी, तो ये भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। मोर बैंडविड्थ, यहाँ पर फाइव जी के अंदर में और ज़्यादा बैंडविड्थ यानी कि और ज़्यादा डेटा को आप लोग आसानी से ट्रांसफर यहाँ पर कर पाओगे। इसी के साथ में कई सारे इनोवेशन निकल कर आएंगे। कल को चलकर अगर ये सारी चीज़ें होती है तो ऐसा होगा कि लोग जो है बिल्कुल लाइव बैठकर सारे काम कर रहे हैं। इस तरीके से आप लोग चीज़ों को अंडरस्टैंड कर सकते हैं, यानी कि और प्रोडक्टिव वे में चीज़ें आप लोगों को अच्छे लेवल पर देखने को मिलेगी और इफिशियंसी में आप लोगों को चीज़ें आगे आने वाले टाइम में निकल कर आएगी, ऐसा आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं। पावरिंग इनोवेशन भी आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इंक्लूडिंग ड्रोन या सेंसर के बारे में अगर बात की जाए तो, ठीक है। लेसर टावर कंजेशन आप लोगों को नजर आएगा, यानी कि और अच्छे लेवल पर चीजें होंगी, जो कंजेशन वगैरह रहता है उसमें भी यहाँ पर कमी आप लोगों को देखने को मिलेगी, तो ये भी पॉजिटिव चीजें यहाँ पर निकल कर आती है। लो लेटेंसी के बारे में याद रखिएगा जो मैंने बताया, तो ये सारी अच्छी अच्छी बातें मैंने बता दी। अच्छा ये भी करेगा वो भी करेगा, तो आप लोगों को लग रहा है कि हाँ बड़ा अच्छा रहेगा, फाइव जी आ जाएगा तो जो रो रो के चीज़ चल रही है उससे छुटकारा मिलेगा, कुछ अच्छी चीज़ें यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगी। पर लेकिन कई सारे इशू भी यहाँ पर निकल कर आने वाले हैं। सबसे पहले तो लिमिटेड ग्लोबल कवरेज है यहाँ पर। देखिए अगर आप लोगों को यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर कोई अगर अच्छी स्पीड लेकर आनी है तो यहाँ पर अच्छी स्पीड जो है उसके लिए ज़्यादा डिवाइसेस आप लोगों को यूज़ करनी पड़ेंगे, क्योंकि एक डिवाइस जो है कितने एरिया को कवर कर सकती है, तो वो आप लोगों को यहाँ पर अंडरस्टैंड करना पड़ेगा। तो उसके बारे में बात की जा रही है कि यहाँ पर मेन डिसएडवांटेज है, उसके बारे में अगर बात की जाए ग्लोबल कवरेज एरिया जो है वो आप लोगों को समझना पड़ेगा, स्पेसिफिक लोकेशन को यहाँ पर ये कवर कर पाएगा, ठीक है। इसी के साथ में डिक्रीज करेगा ब्रॉड जो यहाँ पर ब्रॉडकास्टिंग डिस्टेंस है यहाँ पर ये, ठीक है, तो वो आप लोगों को देखने को मिलेगी। जो फोर जी के कंपेयर में यहाँ पर स्पीड तो ज़्यादा आएगी, पर लेकिन फोर जी का एक खंबा जितना चीज़ें कवर कर लेता है उतना फाइव जी का खंबा कवर नहीं कर पाएगा, ठीक है, ऐसे आप लोग बोल सकते हैं। अपलोड स्पीडिंग अच्छी रहेगी, पर लेकिन डाउनलोडिंग स्पीड में आप लोगों को दिक्कतें देखने को मिलेगी, ये बात यहाँ पर की जा रही है। यानी कि फाइव जी में अगर बात करें इंश्योर करेगा कि यहाँ पर एक तरीके से हाई डाउनलोडिंग स्पीड, ठीक है, पर लेकिन अदर हैंड अपलोडिंग जो स्पीड है वहाँ पर वो ज़्यादा बेटर आप लोगों को नहीं देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये काफ़ी बड़ा इशू आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो यानी कि मेरे लिए दिक्कत रहेगी <laughs> वीडियो को अपलोड करने में, नॉट ओवर हंड्रेड एमबीपीएस, ठीक है। तो यहाँ पर यानी कि मुझे दिक्कत आएगा क्योंकि मैं तो आप लोगों के लिए अपलोड करता हूँ, तो यहाँ पर जो दूसरे एंड पर आप लोगों को फायदा रहेगा हालांकि, ठीक है। इसी के साथ में एक तरीके से जब यहाँ पर हाई स्पीड हाई कनेक्शन रहेगा तो बैटरी का भी इस्तेमाल जो है वो काफ़ी एक तरीके से टकाटक तरीके से आप लोगों की बैटरी जो है वो खत्म होती है आप लोगों को नजर आएगी। साइबर सिक्योरिटी में जब इतना इंटरनेट अभी यूज चलता है, अगर उसमें हाई इंटरनेट अगर यूज होगा, ये देखने को मिलेगा कि इतने ही ज़्यादा फास्ट आप लोग यहाँ पर ये केसेस निकल कर आएंगे साइबर थ्रेट से रिलेटेड, तो ये काफ़ी बड़ा इशू आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो वो भी एक मुद्दा आप लोगों के सामने यहाँ पर निकल कर आएगा, उसको आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब यहाँ पर यह कि कई सारे इशूज आप लोग यहाँ पर देखने को मिलने वाले हैं, इसको आप लोग अंडरस्टैंड करना पड़ेगा, ओके। यहाँ पर अगर बात की जाए तो यहाँ पर लेसर टावर कंजेशन, ये तो सारी मैंने चीज़ें बताई थी। बाकी यहाँ पर कौन से में अभी बात करें साइबर सिक्योरिटी का थ्रेट, क्योंकि जितना ज़्यादा हाई सिग्नल होगा उतनी जल्दी चीज़ें। लैक ऑफ इंस्क्रिप्शन आप लोगों को देखने को मिलेगा कनेक्शन प्रोसेसिंग में, यानी कि एक तरीके से फास्ट स्पीड है तो उसकी वजह से भी यहाँ पर कुछ इशू देखने को मिल सकते हैं। पर लेकिन अगर बात करें यहाँ पर तो चैलेंज क्या क्या है, क्रिटिकल ढांचागत विकास करना है, क्योंकि ऑलरेडी ये कंपनी रो रही है कि हम लोग यहाँ पर ढांचागत विकास नहीं कर पा रहे हैं। फाइनेंशियल लाइबिलिटी यहाँ पर देखना पड़ेगा, कितना पैसा लगा रहे हैं और कितना कमा रहे हैं। कैपिटल इनएडिक्वेसी, यानी कि बता मैंने अभी यहाँ पर जो कैपिटल इन्वेस्टमेंट है उसमें दिक्कत देखने को मिलेगी।
एडेप्शन लेट आप लोगों को देखने को मिलेगा, गवर्नमेंट कितनी सब्सिडी दे रही है, डिजिटल डिवाइस कितनी कन्वर्ट हो पा रही है, अभी भी बहुत सारे फोन ऐसे जिनमें फाइव जी आप लोगों को देखने को मिलता है, ठीक है। किस एरिया में सर्विस प्रोवाइड कराई जाए तो निस ऑफ सर्विस देखने को मिलेगी, प्रीवियस टेक्नोलॉजी से कितना ज़्यादा अच्छा है और कितना यहाँ पर <clears throat> इंटरफेरेंस देखने को मिल रहा है। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं मुद्दे अगर इनके बारे में बात की जाए। आज की डेट में अगर बात करूँ इंटरनेट यूजिंग के बारे में आप लोगों से, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट मुद्दा है कि यहाँ पर 2003 में हमारी कंट्री जो थी वो काफ़ी नीचे आया करती थी इंटरनेट यूज़ करने के मामले में, पर लेकिन फिलहाल के टाइम पर हम लोग लगभग दूसरे नंबर पर हैं चाइना के बाद में इंटरनेट यूज़ करने वाली पॉपुलेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो इसका मतलब है डिजिटल के फील्ड में हम लोगों ने काफ़ी शानदार एंट्री की है, पर लेकिन इतने अच्छे से हम लोग इस्तेमाल कर पा रहे हैं वो चीज़ें हम लोग को देखने को मिलेगी। तो ये काफ़ी एक इंपॉर्टेंट एरिया है जो कि आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं, यानी कि हम लोग को इसमें काम करना है, डिजिटली लोगों को और ज़्यादा जागरूक करना है आने वाले टाइम में। ये तो अभी पुराना डेटा है, 2022 में हम लोग बैठे हुए हैं, ठीक है, तो अभी और भी ज़्यादा यहाँ पर चीज़ें बढ़ चुकी हैं, इंटरनेट का और ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है आज की डेट में अगर बात करें कोविड नाइन्टीन के बाद में तो खासकर। इंडिया जो है सेकंड लार्जेस्ट है आफ्टर चाइना। अगर बात करें रूरल इंडिया में भी यहाँ पर काफ़ी सारे लोग देखने को मिलेंगे, ठीक है, और इसी के साथ में अर्बन इंडिया में भी, ठीक है। यहाँ पर बात अगर की जाए तो यहाँ पर ये क्या है, एक सेकंड, यहाँ पर अगर एज ग्रुप के बारे में आप लोग बात करें एज ग्रुप में, ठीक है, तो यहाँ पर बेसिकली पंद्रह से लेके बारह से पंद्रह, ठीक है, सबसे ज़्यादा जो एज ग्रुप देखने को मिलेगी बीस से लेके उनतीस के बीच में, ये एज ग्रुप सबसे ज़्यादा इंटरनेट यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो ये आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेगा अगर इसके बारे में आप लोग बात करें, ठीक है। यहाँ पर इसी के बारे में बात करें तो यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा जेंडर के बारे में, ठीक है, ऑल मेल रूरल और अर्बन के बारे में बात करें, ठीक है। यहाँ पर अगर ये जो जेंडर जो डिस्ट्रीब्यूशन आप लोग यहाँ पर देखने को मिल रहा है तो उसको समझाने की यहाँ पर कोशिश की जा रही है, ठीक है। मेल आप लोगों को गांव में ज़्यादा देखने को मिलेंगे as compare to basically city में। तो देखिए फीमेल और मेल दोनों यूज़ करते हैं, पर गांव में आप लोग को मेल ज़्यादा देखने को मिलेंगे, फीमेल के पास में नहीं रहता है। इंडिया में अगर बात करें अभी भी चाइना से बहुत पीछे हैं, आप लोग यहाँ पर देखते हैं। तो ये कुछ एरिया है जिसके बारे में हल्का सा आइडिया रख सकते हैं आप लोग। ये डेटा में थोड़ी सी मुझे गड़बड़ लग रही है यहाँ पे, ये मैंने ध्यान नहीं दिया उस टाइम पे, मतलब गांव में ज़्यादा है, मतलब रूरल इंडिया में ज़्यादा कैसे हो रहे हैं, अर्बन में ज़्यादा होने चाहिए थे ना। चलिए इसको चेक कर लेंगे, ठीक है, थोड़ा सा इसके ऊपर देखेंगे। यहाँ से क्वेश्चन UPSC के तो पूछा गया था यहाँ पर 2016 में, लाइफ आई के ऊपर पूछा गया यहाँ पर, बेसिकली रिसेंटली न्यूज़ में भी था उस टाइम पर यहाँ पर ये तो बोला गया कि यहाँ पर ये यूज़ करता है light as a medium for the high speed data transmission, पहली स्टेटमेंट। दूसरा बोला गया कि यहाँ पर it is wireless technology and several time faster than the WiFi. तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है, ये बताना है। ए में बोला गया, ए में बोला गया यहाँ पर बेसिकली वन ओनली, बी में बोला गया टू ओनली, सी में बोला गया बोथ, डी में बोला गया नाइदर वन नो टू। सही आंसर क्या है, A B C F D, आप लोग अटेम्प्ट कीजिए इसको। सही आंसर क्या है, सही आंसर इसका सी, यानी कि दोनों की दोनों स्टेटमेंट सही है। तो लाइट को यूज करता है ट्रांसमिशन के लिए और जो वायरलेस टेक्नोलॉजी है यहाँ पर और सेवरल टाइम फास्ट है, पर लेकिन रेंज इसकी लिमिटेड आप लोगों को देखने को मिलेगी जहां तक लाइट की रेंज है, ठीक है। तो आंसर यहाँ पर इसका सी हो गया, ओके।
ये काफ़ी इंटरेस्टिंग न्यूज़ आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी, डाउन टू अर्थ की यहाँ पर ये न्यूज़ है। इन्वायरमेंट के बारे में आप लोगों से बात करूंगा। हमारी कंट्री के चारुदत्त मिश्रा साहब जो हैं उनको अभी यहाँ पर एक अवार्ड मिला गया है जिसको बोलते हैं वाइटले गोल्ड अवार्ड 2022 के लिए। तो इनके लिए कंजर्वेशन का काम किया गया है, नॉट इन इंडिया, इवन बाहर भी। तो इसके चलते यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। जो मिश्रा है यहाँ पर, ये सेकंड जो डब्ल्यू एफ एन इनको यहाँ पर मिला है, पहले 2005 में मिला था, ठीक है। इनके द्वारा 12 कंट्री में काम किया गया, अफगानिस्तान, चाइना, रसिया। तो अफगानिस्तान में पहुंच गए, चाइना में भी और रसिया में भी, ठीक है। तो काफ़ी अच्छे से काम किया गया है। काफ़ी आउटस्टैंडिंग ग्लोबल इनके द्वारा एक तरीके से अपनी परफॉर्मेंस दी गई और इसी के चलते रिकॉग्नाइज किया गया outstanding global practice UN biodiversity conference के द्वारा। वाइट अगर बात करें यहाँ पर वाइटले जो गोल्डन अवार्ड है यहाँ पर, ये वाइटले बेसिकली गोल्ड अवार्ड जो है यहाँ पर इंटरनेशनल अवार्ड है यहाँ पर। जब बायोडाइवर्सिटी के बारे में बात करते हैं, खासकर ये एक तरीके से इसमें जो एक तरीके से एम्बिशन होती है लोगों का, एक तरीके से एक पैशन होता है एक काम को करने का, तो इंस्पायर करता है एक तरीके से लार्ज स्केल पर चेंज कि हाँ इसकी वजह से चेंज आ रहा है। यहाँ पर जो बात करें पाउंड के बारे में तो 1 लाख पाउंड यहाँ पर बेसिकली फंडिंग दी जाती है प्रोजेक्ट के लिए। जो रेसिपिएंट है यहाँ पर, जिनको यहाँ पर ये अवार्ड मिलता है एक तरीके से, ये आप लोग को देखने को मिलेगा। यहाँ पर पाउंड जो होते हैं अगर बात करें तो लगभग मोटे मोटे तौर पर सर 92 रुपी में एक पाउंड आ रहा है, ठीक है। तो अगर आप लोग यहाँ पर इसको रुपी में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो 92 से मल्टीप्लाई कर लेना, आप लोगों के सामने यहाँ पर चीज़ें निकल कर आ जाएंगी। बाकी यहाँ पर अगर बात करें 6 और आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेंगे जो कि यहाँ पर अवार्ड मिला है 2022 में, ठीक है, अलग अलग एरिया में। तो यहाँ पर एक है यहाँ पर इमैनुअल एमहोत, ठीक है, तो ये घाना से हैं। हालांकि सारे आप लोगों को नहीं देखने, एक कम से कम याद रख लेना यहाँ पर, ये है सोनम लामा, ठीक है। तो यहाँ पर रेड पांडा के लिए इनके द्वारा काम किया गया और ये नेपाल से है। तो पड़ोसी का कम से कम आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है। तो छह के छह के नाम नहीं रखने हैं, कभी फिर बोलो कि सर सबके नाम रखने हैं, अपने देश वाले का नाम याद रखना है और इसका बेसिकली आप लोगों को थोड़ा सा देख लेना है, ठीक है। अगर बाकी के बारे में बात करें तो यहाँ पर आप लोग देखते हैं इनका नाम आप लोग को देखने को मिलेगा, ये है मिकेला कैमिनो, ठीक है। इनका तो इमैनुअल अमोहो हो गया, ठीक है। इनका ये है बेसिकली अर्जेंटीना के और वह है घाना के। तीसरे नंबर के जो पर्सनैलिटी है यहाँ पर, इनका नाम है पाबेलो हॉपमैन, ये ब्राज़ील के हैं। तीसरे सोनम लामा, मैंने अभी बता दिया यहाँ पर, ये बेसिकली नेपाल के हैं। नेक्स्ट यहाँ पर देखने को मिलेगा, इनका नाम है एस्टेला मेल्डे, ये साओ टोम प्रिंसिप, ठीक है। तो ये यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा, ये एक आइलैंड है, इसको जाकर मैप में निहार सकते हैं, ठीक है। इसी के साथ में यहाँ पर डेडी यंसा यंसिया, ठीक है, इंडोनेशिया के देखने को मिलेंगे। तो सुमित्रन राइनोस के लिए इनके द्वारा सी टर्टल के लिए, इनके द्वारा फॉरेस्ट रीजन के लिए, मतलब अलग अलग चीज़ों के लिए काम किया गया है। अर्जेंटीना में ड्राई चाउस है, उनको बेसिकली प्रोटेक्ट करने के लिए, क्रोकोडाइल के लिए, तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। हमारी कंट्री की पर्सनैलिटी को जो मिला है उनके द्वारा पांडा, ठीक है, तो पांडा को प्रोटेक्ट करने की बात की गई है। तो इस तरीके से मैच करने के लिए पूछ ले कौन कौन किसको प्रोटेक्ट कर रहा है, तो ये माइंड में आप लोगों की क्लैरिटी होनी चाहिए। अगर स्नो लेपर्ड के बारे में बात करें तो साइंटिफिक नेम है यहाँ पर पैंथेरा अंसिया, ठीक है। इसी के साथ में यहाँ पर जो पाया जाता है कहाँ पर, ये एशिया में, जम्मू के अंदर में, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश। इसी के साथ में यहाँ पर प्रोटेक्शन स्टेटस के बारे में बात करें तो याद रखते हैं वनरेबल है IUCN, International Union of Conservation of Nature, CITES में यहाँ पर इसको अपेंडिक्स वन में और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में इसको ये शेड्यूल वन में, यानी कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है यहाँ पर प्रोटेक्शन के पॉइंट ऑफ से अगर बातें करें तो यहाँ पर। इसके लिए कंजर्वेशन के एफर्ट चलाए गए दो हज़ार नौ में स्नो प्रोजेक्ट स्नो लेपर्ड, दो हज़ार तीन में यहाँ पर global snow leopard and ecosystem protection, ठीक है, प्रोग्राम थे यहाँ पर। इसी के साथ में यहाँ पर बात की जा रही है, ये क्या है यहाँ पर हिमल संरक्षक कम्युनिटी जो है वॉलंटियर प्रोग्राम, ठीक है, तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। स्नो लेपर्ड कंजर्वेशन के बारे में बात करें तो आप लोगों को यहाँ पर इससे रिलेटेड ब्रीडिंग सेंटर यहाँ पर पादमाजा, जो बेसिकली पादमाजा नायडू हिमालय जो जूलॉजिकल पार्क है दार्जिलिंग वेस्ट बाल वेस्ट बंगाल के अंदर में, ठीक है, तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन है इसके बारे में, याद रखिएगा। क्वेश्चन भी आप लोगों के सामने यहाँ पर, नाक में ना खुजली बहुत ज़्यादा हो रही है, बोलने में भी दिक्कत हो रही है थोड़ी थोड़ी सी। स्नो लेपर्ड कंजर्वेशन ब्रीडिंग जो प्रोग्राम है वो कहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा, तो ये मैंने भी आप लोगों को यहाँ बताया कहाँ पर है, ये आंसर आप लोगों के सामने है, ठीक है, वेस्ट बंगाल के अंदर ये पर्टिकुलर आप लोगों को एरिया देखने को मिलेगा, ठीक है। तो कौन सा है यहाँ पर, ये आंसर यहाँ पर इसका सी हो गया, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर देखते हैं, ये आप लोगों को पढ़ाया तो कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ओके। तो ये था टोटल आज का डिस्कशन यार, मैं आशा करता हूँ आप लोगों ने इसको एंजॉय किया होगा। अगर कोई भी डाउट है तो बताएगा जरूर, और पीडीएफ आप लोगों को यहाँ से मिल जाएंगे, ठीक है। सारी पीडीएफ बची हुई हैं, कई सारी वो मैं प्रोवाइड करा दूंगा। मंथली भी आप लोगों की पीडीएफ बची है वो भी प्रोवाइड करा दूंगा, मुझे पता है, टेंशन मत लेना, वो सारी पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएंगे, ठीक है। बेसिकली थोड़ा सा टाइम नहीं मिला, थोड़ा सा तबीयत की वजह से थोड़ी दिक्कत हो गई, अब आप लोगों को सारी चीज़ें मिल जाएंगी। थोड़ा सा अपना पढ़ाई पर ध्यान रखिए और प्रैक्टिस करते रहिए। मंथली वीडियो जरूर देखना ताकि आप लोग अपनी पढ़ाई को सही डायरेक्शन देकर चल सकें। तो नेक्स्ट वीडियो मिलता हूँ, तब तक अपना ध्यान रखिए, बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करार। मिलता हूँ नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।